अलो फ्रेंट्स माइने में संगीता आपका मेरे चैनल लर्न विद फ़न में स्वागत है हम यहां पर बहुत अच्छे से पढ़ेंगे पढ़ेंगे नहीं हम लर्न करेंगे और वो भी किसके साथ फ़न के साथ अब जैसे कि आपको दिख रहा है यहां पर हम कंपाउंड वर्ड के बारे में सीखेंगे कंपाउंड वर्ड होते हैं दो चीजों को जोड कर जैसे रेन पहला दिख रहा है आपको रेन बो अब बच्चा कई पर कंफ्यूज हो जाता है जब हम उसे बोलते हैं रेन बो उसे रेन की स्पैलिंग आती है उसे बो की स्पैलिंग भी आती है यह उसकी help करता है बच्चे की help करता है बड़े words को भी easily लिखने में देखिए आपके सामने जैसे कि मैंने यहाँ पर एक chart बनाया है उसमें पहला मैंने लिखा है rain, rain की spelling लिखी हुई है अब आप देखिए पीछे अब यह तो बच्चे को surprise लगीगा कि उसको rainbow की spelling इतनी बड़ी लिखनी आ गई है ना उसे fun लगेगा कि rainbow बीच बीच में friends अपने बच्चे को motivate करते रहे हैं कि आपने rain और बो को जोड़के spelling लिख दी वाव you are great बच्चा खुच से ही इतना खुश होगा कि वो learning में interest लेने लगेगा next है हमारे पास pancake see pan cake this is pancake बच्चा easily उसको grasp कर पाएगा लिख पाएगा next is snowman snowman see here is a snowman यह snowman है अब बच्चा snowman की spelling में बहुत प्यार से लिख पाएगा this is cat c a t cat and fish cat fish and last one is sun flower तो see sun flower here is sun flower see आपको थोड़ी सी महनत तो करनी ही होती है parents लेकिन बच्चा last में इतनी अच्छे से चीजों को learn कर पाता है सीख पाता है बस हमारा छोटा सा उसे contribution चाहिए होता है hello friends आप मेरे चैनल पे नई है तो please उसे like कर ये subscribe कर ये जिसे की मैं आगे इस तरह के वीडियो और बनाओं जिसे की हम सब मिलके अपने बच्चों की study में ऐसे वाले टाइम पे जब कोरोना के टाइम पे हम बच्चों को ठीक से पढ़ा नहीं पा रहे हैं और हमें stress हो रहे हैं कि हम बच्चे को आगे कैसे कर रहा है ऐसे में बहुत easy हो जाता है कि हम उन्हें play way method से पढ़ाएं आप please देखिए और मुझे please comment करके बताइए कि आपको मेरा channel कैसा लगा thank you bye bye